कक्षा 9th के देखिए सभी विद्यार्थी ध्यान दें, आज का यह वीडियो आप सभी के लिए देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो में आप सभी को मैं त्रैमासिक परीक्षा के लिए विषय विज्ञान का एक इम्पोर्टेंट प्रश्न पत्र बताने जा रही हूँ और जो भी पूरे सॉल्यूशन सहित आपको कहीं पर पूरा सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, लेकिन मैं आप सभी को यहाँ पे पूरा सॉल्यूशन दूंगी ताकि आप सभी अच्छे से अच्छा अंक से स्कोर कर सके। ठीक है, चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। तो देखिए पहला प्रश्न है, पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती है? तो इसका आंसर रहेगा आपका तीन। ठीक है, और जिस न्यूनतम ताप पर पिघलकर द्रव बन जाता है वहाँ किसका क्या कहलाता है? तो इसका आंसर रहेगा आपका गलनांक। पदार्थ की किस अवस्था में कणों के मध्य न्यूनतम रिक्त स्थान होता है? तो इसका आंसर रहेगा ठोस। और सर्वाधिक विसरण गुण वाला पदार्थ है तो इसका आंसर रहेगा गैस। दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण कहलाता है तो इसका आंसर रहेगा आपका विलयन। और वायु एक विलयन है तो इसका आंसर रहेगा गैस में गैस का। ठीक है, तो चलिए आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए। इसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, रिक्त स्थान भरिए कि जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका होती है। पादपों में जल का संवहन डेडेडेस ऊतक द्वारा होता है तो जाइलम। और समसूत्री विभाजन पैतृक कोशिकाओं में होता है। पौधों की पत्तियों में पाए जाने वाले छिद्र जिनसे गैसों का आदान प्रदान होता है रंध्र कहलाते हैं। अनैच्छिक पेशियों को डेडेडेस पेशी भी कहते हैं तो इसका आंसर रहेगा आरेखित पेशी। और एक ही प्रकार की कोशिकाओं का समूह जो संरचना व कार्य में समान हो डेडेडेस कहलाता है तो इसका आंसर रहेगा ऊतक। ठीक है, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए प्रश्नों का और अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद में हमारा अगला प्रश्न है, दाब का मात्रक क्या है? तो इसका आंसर रहेगा पास्कल। निलंबन का प्रकार का विल्सन होता है तो इसका आंसर आप कंप्लीट कर लीजिएगा। डीएनए का पूरा नाम क्या है? तो इसका आंसर है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। और कोशिका विभाजन कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। मरुस्थलीय पौधों में किस प्रकार के रंध्र पाए जाते हैं? तो सूक्ष्म रंध्र। और एक गाड़ी का ओडोमीटर किसका मापन करता है? तो इसका आंसर रहेगा आपका गति का। ठीक है, तो यहाँ से आप दोनों ही प्रश्नों का ठीक है एक ही स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्नों को अच्छे से कंप्लीट करते हैं। इसके बाद में है जोड़ी। ठीक है, यहाँ पर मैं नंबर डाल दी। चलिए पहली जोड़ी देखते हैं, गति का तृतीय नियम, क्रिया इक्वल प्रतिक्रिया, चाल की जोड़ी रहेगी आपकी दूरी बटा समय, त्वरण इसकी जोड़ी रहेगी आपके वेग में परिवर्तन बटा लिया गया समय, गुरुत्वीय त्वरण इसकी जोड़ी रहेगी स्वतंत्र स्वतंत्र रूप से गिरती वस्तु, जड़त्व, ठीक है, जड़त्व की जोड़ी रहेगी गति का प्रथम नियम, गति का द्वितीय नियम, इसकी जोड़ी रहेगी आपकी एफ इक्वल एम ए, ठीक है। चलिए तो यहाँ से आप जोड़ी का स्क्रीनशॉट अच्छे से ले और कंप्लीट करें इनको। इसके बाद में हमारा अगला प्रश्न चलिए देखते हैं, यहाँ पे है सत्य असत्य। तो देखिए आप सत्य असत्य का स्क्रीनशॉट ले लें, आपका ज़्यादा समय यहाँ पे ना लूँ मैं, इसीलिए यहाँ पर मैंने टिक मार्क और कुछ फिल भी कर दी है, ठीक है, ताकि आप सभी अच्छे से इनको कंप्लीट कर सके बचे हुए समय में। पी एल पी जी व सी एन जी का पूरा नाम लिखिए। इत्र की गंध बहुत दूर बैठे हुए व्यक्ति को भी क्यों पहुंच जाती है। मिश्र धातु किसे कहते? किसी एक मिश्र धातु का नाम लिखिए। टिंडल प्रभाव क्या है? अमीबा अपना भोजन कैसे प्राप्त करता है, ठीक है। इसके बाद में है हमारा अगला प्रश्न कि कोशिका में पाए जाने वाले दो अंकों के नाम एवं उनके कार्य लिखिए। सन वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं? चाल और वेग में अंतर, दूरी और विस्थापन में अंतर, संतुलित बल किन्हें कहते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद में हमारा अगला प्रश्न रहेगा, पादप कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए। क्वेश्चन नंबर बीस। और फिर ये भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन को परिभाषित कीजिए। न्यूरॉन का नामांकित चित्र बनाइए।